Hello everyone, welcome to BeinG Teacher. आप सभी के लिए खुशखबरी है। खुशखबरी ये है कि यूपी टेट का जो नोटिफिकेशन है वो आ गया है और नोटिफिकेशन में जो है एक विज्ञप्ति जारी की गई है। अभी पूरा जो नोटिफिकेशन आता है वो नहीं आया, लेकिन ये है कि हाँ, आपकी जो फॉर्म फिलिंग की डेट है और कैसे आपको फॉर्म फिल करना है और कब चीज़ें एग्ज़ाम्स वगैरह कब होंगे, तो उन सभी चीज़ों का जो है उन्होंने एक विज्ञप्ति जारी की है। उस विज्ञप्ति को हम इसमें देखते हैं। तो मैंने आपको बताया भी था कि जब ट्वेंटी थर्ड या ट्वेंटी फोर्थ को मैंने वीडियो बनाया तो मैंने कहा था अगले आने वाले एक सप्ताह के अंदर जो है नोटिफिकेशन या वैकें जो आ जाएगा आप सभी का यूपी टेट का, तो वही हुआ है। और आज सत्ताईस तारीख है, मतलब तीन दिनों के अंदर, चार दिनों के अंदर आपका नोटिफिकेशन आपके सामने है और सात तारीख से जो है इसका जो फॉर्म है वो सबमिशन होने लगेगा। ठीक है, इसका जो विज्ञापन आएगा वो चार अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को आएगा। तो चार अक्टूबर को आने से पहले इसमें हम देखते हैं कि इसमें इन्होंने दिया क्या है। ठीक है, देख लेते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको हमको फूंक फूंक के कदम रखना है, इसलिए क्योंकि हम कोई भी गलती नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास एक ऐसा मौका है जिसको हम गंवा नहीं सकते हैं। तो यूपी टेट का फॉर्म में क्या क्या है, क्योंकि हो सकता है कुछ चेंजेस हों, तो हम स्टार्टिंग से पढ़ते हैं कि यहाँ पे इन्होंने दिया है कि विषय जो है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का आयोजन है। तो जो परीक्षा कार्यक्रम समय सारणी जो प्रणाली है उन्होंने यहाँ पे दी है। तो यू टी टी दो हज़ार इक्कीस का जो है सोलह सितंबर दो हज़ार इक्कीस के द्वारा जो आगामी शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की जो है वो अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को प्रस्तावित करते हुए संशोधित परीक्षा कार्यक्रम समय सारणी का जो है शासन आदेश यहाँ पे डाल दिया गया। अब आपको समझ में आ रहा है, समझ लीजिए, क्योंकि देखिए मैंने आपसे कहा था कि नोटिफिकेशन आने वाला है, तो यूपी का नोटिफिकेशन आ गया है। ठीक है, इन्होंने 28 नवंबर की डेट दे दी है। अब ये सोच लीजिए कि आपके पास कितना महीना, कितना टाइम है। ठीक है, आपके पास सिर्फ और सिर्फ अक्टूबर है और दूसरा नवंबर है। ठीक है, नवंबर के भी आपके पास पूरा महीना नहीं है। ठीक है, ट्वेंटी सेवन डेज हैं ओनली। तो आप ये मान के चलिए कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ थर्टी टू ट्वेंटी, ठीक है, फिफ्थ सिर्फ फिफ्टी डेज हैं। ठीक है, थर्टी डेज आप इसके मान लीजिए अक्टूबर के, और सिर्फ ट्वेंटी डेज माने, क्योंकि जो सेवन डेज आप जो आप ऐड कर रहे हैं ना, वो आपके जैसे कि बीच में एक दो दिन ख़राब नहीं हो जाते हैं, तो आप उसमें ऐड कर लीजिए। आपके पास सिर्फ फिफ्टी डेज हैं पढ़ाई करने के, तो पढ़ाई जा पढ़ाई आपको सिर्फ फिफ्टी डेज में करनी है, यूपी टेट की तैयारी करनी है। अब जो क्लासेस रहेंगे आपकी, ठीक है, अब क्लासेस आपकी कोई भी क्लासेस मिस नहीं रहेगी। ठीक है, अभी तक मैं वेट कर रहा था कि यूपी टेट का, क्योंकि पता नहीं यूपी टेट का नोटिफिकेशन मुझे लग रहा था कि अगले आने वाले जो एक अक्टूबर है उसको जारी होगा, क्योंकि मैंने बोला था कि थर्टी तक जो है नोटिफिकेशन वो जारी हो सकता है, तो थर्टी से पहले ही नोटिफिकेशन वो जारी हो गया है। ठीक है, तो इसका जो पूरा फुल नोटिफिकेशन है वो आपका चार अक्टूबर को मिल जाएगा। तो यहाँ पर उन्होंने दिया है कि जो विज्ञापन का प्रकाशन चार अक्टूबर को हो जाएगा और ऑनलाइन आवेदन जो है सात अक्टूबर से शाम अपहरण से, ठीक है, मतलब शाम को शाम से जो है वो शुरू हो जाएगा।
ठीक, उसके बाद में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जो अंतिम तिथि है, रजिस्ट्रेशन की जो अंतिम तिथि है उसके बाद वो ट्वेंटी फिफ्थ की जो लास्ट तिथि है वो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर है। मतलब आप समझ लीजिए कि जो एक एक महीने के फॉर्म आता था, ठीक है, यूपी जैसे कि कोई भी फॉर्म आता था एक महीने तक रुकता था, तो इसका एक महीने का टाइम नहीं है, ठीक है। सिर्फ ये आपका जो टाइमिंग है ये आपका सिर्फ सिक्सटीन डेज़ का टाइमिंग है, ठीक है। सिक्सटीन डेज नहीं है, आई थिंक एटीन डेज़ का है। तो एटीन डेज़ तक ये आपका फॉर्म रहेगा। तो आप जिस दिन ये फॉर्म आए, ठीक है, तो एटीन डेज़ तक फॉर्म रहेगा, आप टेन डेज़ तक वेट कीजिए, क्योंकि पता नहीं अभी तक रिजल्ट्स का कुछ अता पता नहीं है। तो मेरा बस यही सजेशन है, रिजल्ट्स आ जाएँ तभी फॉर्म फिल कीजिए, वेट कीजिए, ठीक है। तो अभी आप चाहें तो फिल कर सकते हैं, जैसे कि बहुत लोग गुस्सा हो जाएंगे, एकदम से गुस्सा हो गए होंगे कि आ, सर यही कहते रहते हैं, मतलब वेट रिजल्ट कीजिए, वेट आ जाए, वेट आ जाए, ठीक है। तो देखिए गुस्सा मत होइए, मेरा अब मैं जो कह रहा हूँ वो सिर्फ आप सभी के लिए ही बेनिफिशियल है, ओके। तो आप अगर चाहें तो आप फिल कर सकते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आप वेट करें जब तक के लिए आपका रिजल्ट नहीं आता, क्योंकि देखिए आपकी जो लास्ट डेट है इसमें पच्चीस दस दी है, ठीक है। आप आराम से बीस अक्टूबर तक वेट भी कर सकते हैं अगर नहीं आता, क्योंकि देखिए सी एच एम यूनिवर्सिटी है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि इस तारीख को रिजल्ट आ जाएगा या इस तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि जो कानपुर यूनिवर्सिटी जो खुद कह रही है जब वो नहीं हो रहा है तो मेरे कहने से तो बिल्कुल नहीं करेगी। उसने कहा था कि सिक्सटीन सितंबर को रिजल्ट आ जाएगा, सिक्सटीन सितंबर की तो बात छोड़िए, आज हो गया ट्वेंटी सेवन, कल थर्टी सितंबर तक भी कोई आसार ऐसे नज़र नहीं आ रहा जो रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो आप ये मान के चलिए कि जो कानपुर यूनिवर्सिटी है उसके सहारे तो मत ही बैठिए, ठीक है। लेकिन फिर भी इंतज़ार तो करना रहेगा, हम लोग इंतज़ार ही कर सकते हैं। और आप लोगों से मैंने कहा था Tweet कर दीजिए, ठीक है। तो बहुत ही कम लोगों ने Tweet किया है, तो ठीक है, आप लोग जैसा करेंगे आप परिणाम भी आप लोगों को ही तो फिर मतलब हम सभी को लोगों को ही फिर फेस करना पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें मतलब जल्द से जल्द हों तो जाइए Tweet कीजिए, क्योंकि वही हमारे पास एक इकलौता ऑप्शंस है, क्योंकि वहाँ पे वो Tweet करते हैं, ठीक है। वहाँ पे वो अपनी जो उनकी पर्सनल चीज़ें होती हैं वो Tweet करते हैं, कोई भी चीज़ होता है तो वहाँ पे वो बताते हैं कि हाँ यहाँ पे आज यहाँ पे ये हुआ, आज यहाँ पे ये हुआ। तो मतलब उनका जो ट्विटर है वो रनिंग है, ठीक है, वो ट्विटर पे मतलब एक्टिव रहते हैं। तो आप जाएँ वहाँ पे, जो Tweet मैंने आपको इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और जो मैंने अभी लास्ट वीडियो डाला था कल, जो भी वीडियो मैंने डाला था उसमें भी लिंक आपको मिल जाएगा, तो उसमें भी जाकर के वहाँ पे भी देख करके वहाँ से भी मतलब Tweet कर सकते हैं, या फिर अगर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के यहाँ से भी जो लिंक मिलेगा वहाँ पे जाकर के ट्विटर पे रिट्वीट कीजिए, ठीक है। वहाँ पे जाइए और फॉलो कर लीजिए, क्योंकि जो BeinG Teacher and being I S करके जो टेली ट्विटर का जो अकाउंट है वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, सच बता रहा हूँ, ओके। तो जहाँ से भी कनेक्ट हो सकते हैं हो जाइए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आपको मिलते रहेंगे। अगर आप मान लीजिए यूट्यूब से मिस कर जाते हैं तो आपको टेलीग्राम पे, ट्विटर पे कहीं ना कहीं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसलिए मैं आपसे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर और नोटिफिकेशन जो ये यूट्यूब है इससे हर जगह से जुड़ने के लिए कह रहा हूँ, ओके। तो ये हो गई इसके नोटिफिकेशन के बाद में। और यहाँ पे जो आवेदन पूर्ण करने की जो तिथि है वो ट्वेंटी सेवन रहेगा और फीस सबमिट करने की जो लास्ट डेट है वो ट्वेंटी सिक्स रहेगी। ओके, फिर परीक्षा केंद्र का जो निर्धारण है तो वो जनपद के आवेदकों की संख्या के सूचक सचिव परीक्षा निर्माण, मतलब यहाँ पे इनकी जो प्रेषित तिथि है वो छब्बीस है, तो मतलब छब्बीस दस को जो परीक्षा केंद्रों का जो निर्धारण, मतलब यहाँ पे कुछ ऐसा कह रहे हैं कि छब्बीस दस तक जो है आप सबमिट कर सकते हैं। और परीक्षा जो अगर आपको मतलब केंद्र चुनने हैं ना तो भी वो भी आप छब्बीस तक ही कर सकते हैं। ओके, जनपद स्तरीय पर जनपदीय समिति द्वारा परीक्षा केंद्र निर्धारित करने की जो तिथि है वो दो दो ग्यारह तक जो है आपके सेंटर्स जो हैं मतलब वो सर्च करने जाने लगेंगे। मतलब जो जनपदीय स्तर द्वारा है वो मतलब उन सबको बता दिया जाएगा कि जो ये टीटी का जो एग्ज़ाम है वो होगा, तो आप सभी लोग जो भी मतलब जो जनपदीय स्तर है ना, जो जनपद पे स्कूल्स होते हैं उनको सारी चीज़ें बता दी जाएंगी। तो वहाँ पे जो परीक्षा केंद्र निर्धारित करने की जो तिथि है वो दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक है। ओके, मतलब यहाँ पे सत्ताईस दस को ये फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में नवंबर में जो है आपका आपके जो सेंटर्स हैं वो अलॉट होने की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। ओके, नोटिफिक आपका जो सॉफ्ट कॉपी है, ये सब चीज़ें जो ये हमारे काम की नहीं, ये भी काम की नहीं है, ये भी काम की नहीं है और ये भी नहीं है। और ये सारी जो चीज़ें हैं कि यहाँ पे स्कैन की फ़ोटो उपस्थिति प्राप्त करने की जो तिथि है यहाँ पे भी नहीं है। अब हम आते हैं अपने तिथि पे, ठीक है। यहाँ पे वेबसाइट करने की जो प्रवेश पर जो है प्रवेश पत्र, ठीक है, ये आपको सत्रह ग्यारह को मिल जाएगा, ठीक है। देखिए कितना तेज़ काम हो रहा है। ओके, तो मान के चलिए वैकेंसी भी उसी तेज़ी से, सुपर टेट भी उसी तेज़ी से कराया जाएगा। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सीरियसली ले लीजिए, सुपर टेट भी उसी तेज़ी से कराया जाएगा। ओके, तो फोकस रखिए। और जो डेट है आपके एग्जाम की, यहाँ पे देखिए अट्ठाईस ग्यारह, गोल्डन चांस, देख लीजिए, आंखों में भर लीजिए, दिमाग में रख लीजिए, दीवार पे चिपका लीजिए, अपनी टेबल पे चिपका लीजिए, जहाँ पे इसको रखना एकदम भूलिए मत। अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आपके दो पाली में एग्जाम होंगे, पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड। जो लोग पेपर फर्स्ट के लिए चाहते हैं उसे पेपर फर्स्ट के लिए एलिजिबल होंगे, और बीएड वाले अगर चाहते हैं तो दोनों पेपर के लिए एलिजिबल हो सकते हैं, ठीक है। और परीक्षा समाप्ति के उपरांत जो उत्तर पुस्तिकाओं और ओ एम आर सीट का जो सील्ड कुछ है यहाँ पे देखिए, कुछ अच्छे से समझ नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पे हम लोगों को मतलब ये है कि वेबसाइट पे जो जो आंसर की है वो दो दिसंबर को जारी हो जाएगी, और जो आपत्ति करने की डेट है वो छः दिसंबर तक रहेगी। ओके, और उसके बाद में फिर अगर हमको आ, क्या नाम आपत्ति विशेषज्ञ रिपोर्ट उत्तर माला अध्ययन करके उस वेबसाइट बनाने की जो मतलब आप वो जो जो करेंगे कि मतलब ये चीज़ें गलत है, ये चीज़ का, तो उसका जो पूरा संशोधन करके वो चौबीस बारह को अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। और जो परीक्षा फल रहेगा वो अट्ठाईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि बहुत देर नहीं है, ठीक है। अगर कितना भी लेट करेंगे, ऐसा ही अगर नोट इसके रिजल्ट के बाद में तुरंत नोटिफिकेशन जो है दो से चार दिनों के अंदर सुपर टेट का आ सकता है, ठीक है। मैं श्योर नहीं कर रहा हूँ, बट सुपर टेट का नोटिफिकेशन दो से चार दिनों के अंदर आ सकता है, तो आप लोग अवेयर रहें। ओके, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मतलब सात दिनों के अंदर अंदर आपका नोटिफिकेशन यूपी टेट का आ जाएगा, तो यूपी टेट का नोटिफिकेशन आपके सामने है और चार त-, सात तारीख से आपके फॉर्म भरने जाने लगेंगे और आपका ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर, सात अक्टूबर से ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक ही फॉर्म भरे जाएंगे। ट्वेंटी सिक्स को जो है आपकी जो है फीस सबमिट करने की लास्ट डेट रहेगी और ट्वेंटी सेवन को आपका फाइनल सबमिशन रहेगा। समझ गए? ये डेट्स इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखनी है। और सुपर टेट का नोटिफिकेशन भी जस्ट 28 दिसंबर 2012 के बाद में, अ, 2021 के बाद में तुरंत आ जाएगा। दो से तीन दिनों के अंदर, बहुत है तो पाँच दिनों के अंदर अंदर नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। ज़्यादा लेट नहीं करेंगे क्योंकि इनको, अ, आचार संहिता और धारा एक सौ चौवालीस लगने से पहले इनको एग्जाम करवाना है, ठीक है। क्योंकि बहुत लोग ऐसा कह रहे हैं कि मतलब जो मार्च है, मार्च के बाद में करवाएंगे, लास्ट में करवाएंगे एग्जाम। तो अब सभी लोगों का अपना अपना एक व्यू है, लेकिन मुझे लग रहा है कि एग्जाम से पहले, वो सॉरी इलेक्शन से पहले ये जो है एग्जाम करा लेंगे, ठीक है। तो अब आप यही मान के, आप भी यही मान के चलिए, क्योंकि अगर आपकी तैयारी उसी लेवल पे रहेगी तो अच्छी, तो बहुत ही अच्छी खबर है। और अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं रही तो ये मान के चलिए फिर मतलब अगर डिले के समझे चक्कर में पड़ते रहे कि मतलब अब तो मार्च में होगा, मार्च के लास्ट में होगा, तो ये मत सोचिए। ये मान के चलिए कि फरवरी के मिड तक आपका जो है सुपर टेट का एग्जाम हो सकता है हो जाए। ओके, नहीं होगा तो फरवरी के लास्ट तक हो सकता है एग्जाम हो जाएगा, या फिर बीस फरवरी तक, बीस से पच्चीस तक भी हो सकता है। तो थोड़ा सा अवेयर रहें, ओके, लापरवाही बिल्कुल मत करें क्योंकि आपके पास बिल्कुल मौका नहीं है। ओके, बाकी आप आज़ाद हैं, जो मना है कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ध्यान रखिए अपना, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।